कूड़े के ढेर में फेंकी गई रोटियाँ रोज यही बयान करती हैं कि पेट भरते ही इंसान अपनी औकात भूल जाता है। कटु सत्य है कि ठंडी रोटी अक्सर उनके नसीब में आती है जो अपनों के लिए पूरी जिंदगी कमाई करके देरी से घर लौटते हैं। देश विदेश में बैठे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। उत्सुकता तो बहुत है कि आने वाला वर्ष हमारे जीवन में क्या लेके आने वाला है। इतनी मेहनत करके हम कहां पहुंच रहे हैं और क्या ग्रह हमारी मेहनत को श्रेष्ठ फल देने वाले हैं या हमें और ज्यादा मेहनत करने पर विवश करने वाले हैं। जैसे कि आप जानते हैं, इस चैनल पर सिर्फ सच कहा जाता है, क्योंकि मैं और मेरे पिताजी ये मीठी मीठी बातें करके आपको और आपके भविष्य को गुमराह नहीं कर सकते। ये ना उद्देश्य है और ना ही फितरत है। इस एपिसोड में हम बात कर रहे हैं कुंभ राशि की, कि आपके लिए वित्तीय स्थिति पर कैसा ये वाला साल यानी कि 2024 रहने वाला है। स्वास्थ्य की बात करें, लव लाइफ की बात करें, कैरियर की बात करें, इन सब पर आगे हम एक एपिसोड अलग से बनाएंगे और चर्चा करेंगे कि कैसा ये वर्ष रहेगा, क्या हमें इस वर्ष आराम प्रदान होगा या मेहनत और ज्यादा बढ़ेगी। इसके लिए बस यही कहूंगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो है वो दबा दीजिएगा, ताकि जो भी एपिसोड आता है आपको अवश्य ही देखने को मिले, आपको ढूंढना ना पड़े, खोजना ना पड़े। आज एक चर्चा की और अगली चर्चा में आप उपस्थित ही ना हो, ऐसा ना हो। इसके लिए इस एपिसोड को जरूर आप लाइक कीजिए, चैनल जो है उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। ठीक है, अब बात करते हैं कि 2024 कैसा रहेगा कुंभ राशि के लिए। अब इसको जानने की कोशिश में अगर आप जुट जाएं तो फाइनेंशियल स्टैंड पॉइंट से यह वर्ष अच्छा रहने की आशा जताई जाएगी। ऑप्टिमिज्म दे रहे हैं, मोटिवेट कर रहे हैं, ये नहीं है, सच्चाई बता रहे हैं। ये साल अच्छा होगा। 2024 की शुरुआत में ही सूर्य और मंगल जैसे ग्रह आपके एकादश भाव में विराजमान रहेंगे, जो आर्थिक तौर पे मजबूत बनाएंगे, स्टेबिलिटी देंगे, एक डोमिनेंस देंगे अपने फाइनेंसेस पे। वित्तीय फैसले लेने में थोड़े डिफिकल्ट डिसीजन इस समय में आपको लेने पड़ सकते हैं, जो हर किसी को समझ में ना आए, हर कोई फेवर ना करे, पर स्वयं की भलाई के लिए ये डिसीजंस लेने ही होंगे। कई बार कई डिसीजंस लोगों को सरप्राइज भी कर सकते हैं कि अचानक से ऐसा क्या हो गया कि इसने ये डिसीजन लिया है, आउट ऑफ द ऑर्डिनरी लिया है, कैरेक्टर ब्रेक किया है। लेकिन मजबूती से अपने फैसले जो हैं उनके साथ अड़िग खड़े रहिएगा। यहां मैं यह बताना चाहूंगा कि मार्च 2024 के महीने में वित्तीय स्थिति में कुछ इंबैलेंस हो सकता है, खर्च बढ़ सकते हैं, इसलिए आपको इस तरीके से टोटल हार्मनी बनाए बैठनी है, रखनी है कि कोई भी जो खर्च हो वो आमदनी खर्च इन दोनों के बीच में बना करके आप स्टेबिलिटी बनाएं। अगस्त के बाद में धीरे धीरे वित्तीय तौर पर आपको फेवरेबल रिजल्ट्स की प्राप्ति होनी शुरू होगी, या ये कहूं कैश फ्लो जो है वो बहुत अच्छा होगा। और वर्ष के अंतिम महीने यानी कि दिसंबर 2024 में आप खुद को फाइनेंशियल स्टैंड पॉइंट पर बहुत ही मैच्योर्ड, बहुत ही सेटिस्फाइड और बहुत ही सुलझा हुआ पाने वाले हैं, क्योंकि बैलेंस जो है वो भी बनेगा और स्टेबिलिटी भी पूरी तरीके से आपको मिल जाएगी। तो ये हुआ 2024 का वित्तीय राशिफल या फाइनेंशियल राशिफल आपकी राशि के लिए। आशा करता हूं ये एपिसोड पसंद आया होगा, और पसंद आया है तो सिर्फ देखना नहीं है, एंड तक पूरा देखें हैं तो लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, इसका जरूर ध्यान दीजिएगा। मैं आशा करता हूं कि आपका ये वर्ष जो है, चाहे स्ट्रगल से भरा हो या बहुत ही पॉजिटिव हो, पर आप हमेशा खुश ही रहें। चैलेंजेस हैं उसको एक्सेप्ट करें और उस चुनौती को मानते हुए आगे बढ़ करके उस पर सफलता अवश्य ही पाएं। क्योंकि मैं ये दिल से कह रहा हूं कि किसी के लिए भी बुरा नहीं चाहता। जो ग्रहों की स्थिति है, जो ग्रह बताते हैं, वो कहना सिर्फ और सिर्फ इतना ही मेरा काम है। आपको गाइड करना एस्ट्रोलॉजिकली वो मेरा काम है, वो मेरा कर्तव्य है, वो मेरा धर्म है, उसको मैं पूरी तरीके से निभा रहा हूं। और आशा यही करता हूं कि कैसी भी कोई भी स्थिति आपके सामने क्यों ना आए, पर आप अपना स्टैंड यहां पे ना खोएं। आप पूरे साल बहुत ही स्ट्रांगली कोई भी स्ट्रगल है तो उसको पार करें, सक्सेस अवश्य पाएं। और अगर अच्छा साल है तो अच्छे साल में सिर्फ कमाई जो हो रही है उस पर ध्यान मत दीजिए, दूसरों का भला करने पर भी ध्यान दीजिएगा कि अगर आपको ईश्वर ने यह आशीर्वाद दिया है कि यह वर्ष आपके लिए अच्छा है, तो गरीबों की सेवा, बड़े बुजुर्गों की सेवा, कहीं ना कहीं अनाथालय में जाकर के सेवा अवश्य ही कीजिएगा, क्योंकि जब अच्छा हो रहा है तो हर किसी के साथ में अच्छा करना यह स्वयं का कर्तव्य बन जाता है। मेरा यह मानना है, अगर आपका भी यही मानना है तो ये करके इस वर्ष को अति शुभ बना सकते हैं। हमेशा की तरह प्रार्थना यही करता हूं कि आपका और हमारा परिवार सदैव ही सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद अगर हमारे साथ में हमेशा ही बना रहे तो प्रगति हमेशा हमारे पास में होगी। हम हमेशा जो भी कदम लेंगे वो प्रगति की ओर लेंगे, सक्सेस की ओर लेंगे और अपनी जिंदगी में बेहतर करते चले जाएंगे। नव वर्ष से एक आप संकल्प ले लीजिए, हर सुबह उठ करके नहा करके भगवान के चरण स्पर्श करूं, उससे पहले अपने माता पिता के, अपने दादा दादी के चरण स्पर्श करके ही अपने दिन की शुरुआत करूं। इतना सा अगर कर लेते हैं तो मैं आपको गारंटी के साथ में कह सकता हूं कि यह वर्ष आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा फेवरेबल बन सकता है, क्योंकि जो ईश्वर नहीं कर सकता उसने अपना एक अंश माता के रूप में आपको दिया है। और माता का आशीर्वाद, पिता का आशीर्वाद हो तो मान करके चलिए कि जीवन में कैसी भी कठिनाई क्यों ना हो, वो आपका बाल भी बांका नहीं कर पाएगी।
हमेशा की तरह जय श्री राम एवं जय हिंद।